जय हिंद स्टूडेंट्स, आज की क्लास के अंदर अपन लॉ ऑफ फोटोकेमिकल पढ़ने वाले हैं, जो कि हमारा लेक्चर नंबर टू है या फिर पार्ट नंबर टू भी आप बोल सकते हो। देखो, photochemistry के दो प्रिंसिपल लॉ हैं जो कि बेसिक लॉ होते हैं। पहला है आपका Grotthuss Draper लॉ और दूसरा है आपका Stark_Einstein law. थ्योरी के ऊपर जाने से पहले हम क्या पढ़ने वाले हैं बेटा, कुछ समझने वाले हैं, वो समझते हैं हम। देखो, जो जीडी लॉ है जिसको हम बोलते हैं Grotthuss Draper लॉ, वो किस किस ने दिया? सबसे पहले आपका जो साइंटिस्ट था वो था ना, जिसका नाम था Grotthuss, ठीक है। और सेकंड नंबर पे जो लॉ दिया बेटा वो था आपका ड्रेपर। तो दोनों ने मिलकर एक लॉ दिया जिसका नाम हम बोलते हैं Grotthuss Draper. जो Grotthuss ने जो लॉ दिया वो था आपका बेटा एटीन एटीन के अंदर, और जो ड्रेपर ने दिया वो था आपका एटीन फोर्टी वन के अंदर। जो ड्रेपर ने जो एक्सप्लेनेशन दिया और ग्रोथर ने जो एक्सप्लेनेशन दिया, दोनों ने ही क्या दिया, एक्सप्लेनेशन दिया था। जो ड्रोपर का जो एक्सप्लेनेशन था वो था बेटा आपका एक्सपेरिमेंटल एक्सप्लेनेशन, एक्सपेरिमेंटल एक्सप्लेनेशन था, ठीक है। और जो Grotthuss का जो एक्सप्लेनेशन था वो कैसा था आपका, वो था आपका बेटा थ्योरेटिकल बेस, यानी कहने का मतलब ये सैद्धांतिक था, थ्योरेटिकल बेस क्या था इसका, एक्सप्लेनेशन था, ठीक है। अब ये लोग क्या बोलता है वो हम समझते हैं। ये लोग बोलता है आपका कि कोई भी आपका रिएक्टेंट मॉलिक्यूल जिसको आपके ऊपर क्या डाल रहे हो, कोई लाइट डाल रहे हो, कोई रेडिएशन डाल रहे हो, तो वहाँ पे क्या होता है, निम्न प्रकार के यानी बहुत सारे प्रकार के क्या होते हैं, फिनोमिना होते हैं, जिनमें से आपके तीन मेनली फिनोमिना होते हैं। नंबर वन के ऊपर हम पढ़ते हैं बेटा आपके पास में रिफ्लेक्शन फिनोमिना। नंबर सेकंड के ऊपर जो फिनोमिना हम पढ़ते हैं वो होता है आपका कौन सा, एब्जॉर्प्शन फिनोमिना। और नंबर थर्ड के ऊपर जो फिनोमिना होता है वो होता है बेटा आपका ट्रांसमिशन फिनोमिना। अब रिफ्लेक्शन का मतलब होता है कि आपका जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है उसके ऊपर हमने लाइट डाली और लाइट डालने पर ये क्या हुई, लाइट इससे रिफ्लेक्ट हो गई, उसको हम बोलते हैं बेटा रिफ्लेक्शन फिनोमिना। एब्जॉर्प्शन फिनोमिना को हम बाद में पढ़ते हैं। ट्रांसमिशन का मतलब होता है बेटा आपके रिएक्टेंट मॉलिक्यूल को मतलब ही नहीं, लाइट डालो तो सही ना डालो तो सही, अपन को तो बेटा आर पार करनी है। यहाँ से लाइट आई और इसको कोई मतलब नहीं है, बिना एब्जॉर्ब हुए निकल गई, वो होती है बेटा आपका ट्रांसमिशन फिनोमिना। एक होता है बेटा आपका एब्जॉर्प्शन फिनोमिना, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये एब्जॉर्प्शन फिनोमिना होता है ना, ये क्या करवाता है आपकी फोटोकेमिकल रिएक्शन कंप्लीट करवाता है। फोटोकेमिकल रिएक्शन के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट फिनोमिना कौन सा है, एब्जॉर्प्शन फिनोमिना है, क्योंकि ये एब्जॉर्प्शन का मतलब होता है कि आपका जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है वो क्या कर रहा है, ये जो लाइट आ रही है इसका कुछ पार्ट होता है जिसको क्या करता है, ये एब्जॉर्ब कर लेता है, और एब्जॉर्ब करने पर ही क्या होता है बेटा, ये इनिशिएट यानी एक्टिव हो जाता है। इसलिए हमारा एब्जॉर्प्शन फिनोमिना क्या होता है, Grotthuss Draper लॉ के अंदर और पूरी फोटोकेमिकल रिएक्शन के अंदर सबसे प्रिंसिपल जो लॉ होता है ना यही होता है। इसको फर्स्ट लॉ भी बोलते हैं और बेसिक प्रिंसिपल लॉ भी इसी को बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इसके अंदर कोई भी मॉलिक्यूल एब्जॉर्ब करता है और एक्टिवेट होता है। और फोटोकेमिकल रिएक्शन भी यही होती है। फोटोकेमिकल रिएक्शन हम क्या बोलते हैं कि ये कोई रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है, लाइट डाली, ये क्या हुआ, एक्टिवेट हुआ, और एक्टिवेट होने के बाद में बेटा ये प्रोडक्ट बना लेता है, इसी को हम बोलते हैं फोटोकेमिकल रिएक्शन। तो बेटा यहाँ से यहाँ तक का जो फिनोमिना है ये तो कौन सा लॉ है, Grotthuss Draper लॉ है, फर्स्ट लॉ है आपका, ठीक है।
तो एब्जॉर्प्शन फिनोमिना के अंदर क्या होता है, आपका फोटोकेमिकल रिएक्शन कंप्लीट हो जाती है। अब बेटा इसके अंदर क्या होता है, ज़रूरी नहीं है कि आपका जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है वो क्या करे, फोटोकेमिकल रिएक्शन ही इनिशिएट करे। क्या करे, फोटोकेमिकल रिएक्शन को लीड करे, ये ज़रूरी नहीं है, ये ज़रूरी नहीं है। वो कभी क्या करता है बेटा, आपका जो इसकी जो थर्मल एनर्जीज होती है ना, उसके अंदर भी क्या कर लेता है, चेंजेस कर देता है। थर्मल एनर्जी के अंदर क्या कर देता है, चेंजेस कर देता है। और इस प्रकार जब ये चेंजेस होते हैं तो आपको दो प्रकार के फिनोमेना और देखने को मिलते हैं। पहला होता है आपका फ्लूरोसेंस और दूसरा होता है आपका फॉस्फोरिसेंस। क्या समझे बेटे, ये बहुत शानदार चीज़ थी, आपके तीसरे पैराग्राफ में लिखा हुआ है, मैं बताऊंगा आपको कौन कौन से पैराग्राफ है। और एक फिनोमेना आपको क्या बोलता है कि भैया आपका ये जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है ये कभी कभार क्या होता है, इसकी लाइट से हो जाती है लड़ाई। क्या आने का मतलब ये जो एच न्यू आता है ना, तो ये मॉलिक्यूल साफ मना कर देता है कि भैया हम नहीं लेने वाले इस रेडिएशन को, हमारे साथ में कोई दूसरा टिकाऊ। तो इसके साथ में हम क्या करते हैं बेटे, दूसरा सब्सटेंस भी यूज़ में लेते हैं। और ये सब्सटेंस क्या करता है, इस एच न्यू को, रेडिएशन को लेता है और लेने के बाद ये एक्टिवेट होता है और एक्टिवेट होने के बाद में ये इसको देता है, इसको ट्रांसफ़र कर देता है खुद की एनर्जी। और ये एनर्जी ट्रांसफ़र होते ही क्या करना आता है, इनिशिएट होता है और इनिशिएट होकर यानी एक्टिव होता है, एक्टिव होने के बाद ये प्रोडक्ट बनाता है। क्या समझे बेटे, ये क्या होता है, कभी कभार ये जो मॉलिक्यूल होता है इसकी लाइट से हो जाती है लड़ाई। अब ये रहता तो इसके साथ में ही है, अगर इससे भी लड़ाई कर ले तो फिर रहेगा कहाँ पे, रहना तो इसके घर में ही है इसको। तो ये क्या करता है, इसको बोलता है, ये दूसरा वाला सब्सटेंस क्या करता है, इस एच न्यू को क्या कर लेता है, एब्जॉर्ब करता है और फिर इसको ट्रांसमिट कर देता है। बस इतना सा फिनोमिना है, आपको यही याद रखना है। अब पढ़ते हैं बेटा थ्योरेटिकल एक्सपेरिमेंटल, बहुत ही शानदार मजा आएगा। G D law. The first law of photochemistry, this law was given by the Grotthuss in the year 1818. The theoretical explanation and was later reformed and by J.W. Draper in 1841. Is experimental explanation मैं बता चुका हूँ, पहला पैराग्राफ था आपका। According to this law, whenever monochromatic radiation impact on reactant molecule, जब भी आपकी जो मोनोक्रोमेटिक रेडिएशन होती है वो कोई रिएक्टेंट मॉलिक्यूल के ऊपर डाली जाती है तो when then radiation show many phenomena, तो आपकी जो रेडिएशन होती है वो क्या होती है, बहुत सारे फिनोमिना शो करती है, जिनमें से जैसे कि रिफ्लेक्शन हो गया, पोलराइजेशन हो गया, एब्जॉर्प्शन हो गया, ट्रांसमिशन हो गया। Out of these only absorption radiation can cause photochemical changes. जो आपकी जो एब्जॉर्प्शन फिनोमिना है ना, वही क्या करता है, आपका फोटोकेमिकल चेंजेस करता है। इट इज़ नॉट नेसेसरी, ये आवश्यक नहीं है, that the absorbed light will always lead to a chemical reaction, कि आपकी जो एब्जॉर्ब की गई लाइट है वो ऑलवेज ही क्या करे, केमिकल रिएक्शन को क्या करे, प्रोग्रेस करे, ये ज़रूरी नहीं है। द एब्जॉर्ब लाइट में सिंपली ट्रांसफॉर्म, जो एब्जॉर्ब लाइट होती है ना वो क्या करती है, may simply transform into thermal energy. Thermal energy के अंदर क्या कर देती है, कुछ चेंजेस कर देती है, और may bring about phenomena such as fluorescence and phosphorescence, that is a third paragraph मैंने बताया था।
It is also observed in few cases that the reacting reacting substance does not observe the light. ये लो भैया, इसकी चल रही नहीं है, इसकी क्या नहीं चल रही, ये जो आपका जो रिएक्टेंट मॉलिक्यूल है ना उसकी लाइट से बन रही नहीं है। ये ये बोल रहा है कि it is also observe in few cases, कुछ केसेस में हम क्या देखते हैं बेटे, दैट द रिएक्टिंग सब्सटेंस, जो हमारा रिएक्टिंग सब्सटेंस है ना वो क्या करता है, does not absorb the light, light को ही एब्जॉर्ब नहीं करता है। तो ऐसे केसेस में क्या होता है, लाइट एब्जॉर्ब एनर्जी डायरेक्टली, है ना, तो the energy absorb by the some other substance, जैसे कि मैंने आपको बताया, तो उसके जो पड़ोसी वाला होगा ना वो क्या करेगा, उस एनर्जी को, सब्सटेंस को क्या करेगा, लेगा और क्या करेगा, thereafter it is transform to the reacting substance, और जो रिएक्टिंग सब्सटेंस था जो नहीं ले रहा था एनर्जी को उसको ट्रांसफर कर देगा। इज कॉल्ड फोटोसेंसिटाइजेशन। इसको क्या बोलते हैं, फोटोसेंसिटाइजेशन। कहने का मतलब बेटा अगर दो मॉलिक्यूल एक साथ आ रहे हैं तो इसका मतलब है जो पहले नंबर का जो मॉलिक्यूल है दैट इज है कोई ए मॉलिक्यूल है और बी मॉलिक्यूल है, अगर पहले नंबर वाला रेडिएशन नहीं ले रहा है और दूसरे नंबर वाला रेडिएशन लेकर और इसको ट्रांसफ़र कर रहा है, तो ये वाला जो पदार्थ है आपका, ये वाला जो मैटर है, ये होता है बेटा फोटोसेंसिटाइजेशन। इस पदार्थ को हम क्या बोल रहे हैं, फोटोसेंसिटाइजेशन। इसका यूज़ किस में किया जाता है, तो बेटा आपकी रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज करता है, फोटोकेमिकल रेट ऑफ रिएक्शन को इंक्रीज करता है। देखो this law is applicable only for only on primary photochemical reaction. देखो दो प्रकार की फोटोकेमिकल रिएक्शन होती है, पहली होती है प्राइमरी प्रोसेस, दूसरी होती है सेकेंडरी प्रोसेस। प्राइमरी प्रोसेस में क्या होता है, आपका रिएक्टेंट मॉलिक्यूल कोई भी लाइट लेता है, लाइट लेने के बाद वो एक्टिवेट हो जाता है, ये आपकी प्राइमरी प्रोसेस है। और एक्टिवेट मॉलिक्यूल बाद में फ्री रेडिकल स्पीशीज या फिर कोई प्रोडक्ट बनाता है, तो ये होता है बेटा आपका कौन सा प्रोसेस, सेकेंडरी प्रोसेस। तो हमारा जो Grotthuss Draper law है वो केवल यहाँ तक ही क्या करता है, यहाँ तक ही एप्लीकेबल है, क्योंकि हम देख रहे हैं क्या कि लाइट दी और एक्टिवेट हुआ, बस इसके आगे का हम पढ़ ही नहीं रहे कि प्रोडक्ट क्या बन रहा है, उससे हमको मतलब नहीं है। तो ये वाला जो Grotthuss Draper law है, जो फर्स्ट लॉ है, वो कहाँ पर एप्लीकेबल है, ओनली प्राइमरी प्रोसेस के ऊपर एप्लीकेबल है। Stark Einstein law second law बढ़ते हैं। This is second law of photochemistry. ये क्या बोलता है बेटा, Stark Einstein लॉ क्या बोलता है, ये समझो। Stark Einstein लॉ क्या बोलता है, तो छोटा सा ये बच्चा है, इसका एक ही कंसेप्ट याद रखो कि क्या बोल रहा है कि one molecule observed one quanta, ये लो, ये लो खत्म, one molecule observed one quanta, ये लो, ये लो क्या हो गया आपका, खत्म हो गया। ये क्या बोलता है कि कोई भी लाइट होती है ना, तो लाइट के अंदर क्या होता है, क्वांटा होते हैं। तो ये क्वांटा से ही क्या होता है, एक मॉलिक्यूल होता है ना, वो क्या लेता है आपका, क्वांटा लेता है, और क्या होता है आपका, एक्टिवेट हो जाता है बेटे, ठीक है, क्या हो जाता है, एक्टिवेट हो जाता है। इसी को हम बोलते हैं Stark Einstein लॉ। अब आप पढ़ते हैं बेटे थ्योरी। तो this is second law of photochemistry and is also known as the law of photochemical equivalence. इसको हम क्या बोलते हैं, लॉ ऑफ फोटोकेमिकल इक्विवेलेंस। ये भी दोनों इसी के नाम है, principle of the quantum activation और one photon one molecule principle. इन चारों में से बेटा किसी भी नाम से पूछ लेगा, याद रख लेना। अकॉर्डिंग टू दिस लॉ, अब ये देखो यहाँ पर लगा लो आप और, दैट मीन्स इन दोनों में से आपको कोई भी एक डेफिनेशन लिख कर आनी है, ज़्यादा बड़ा नहीं है ये। According to this law a molecule which undergoes a photochemical changes, इसमें क्या होता है, आपका जो एक मॉलिक्यूल होता है वो फोटोकेमिकल चेंजेस करता है, किसके द्वारा करता है, result of the absorption of the single quanta of light energy. Light energy का एक सिंगल क्वांटा का एब्जॉर्प्शन करके वो क्या करता है, स्वयं में एक फोटोकेमिकल चेंजेस करता है। या फिर आप लिख सकते हो कि एवरी एटम और molecule which takes part in a chemical reaction, प्रत्येक मॉलिक्यूल या परमाणु जो भी है जो क्या कर रहा है केमिकल रिएक्शन में पार्ट भाग ले रहा है, एब्जॉर्ब वन क्वांटा, वो क्या करता है बेटा, वन क्वांटा को एब्जॉर्ब करता है of the radiation which induce the reaction, और क्या करता है आपकी जो radiation of the radiation which induce the reaction, और क्या करता है बेटा one quanta of the radiation लेता है और क्या करता है आपकी रिएक्शन को क्या करता है लीड करता है या फिर स्टार्टिंग कर देता है, अराइज कर देता है, इंड्यूस कर देता है। The energy of one quanta is given by the Planck quantum theory, जो कि है E is equal to H nu. यहाँ पर एच क्या है बेटा, प्लांक कांस्टेंट होता है जिसकी वैल्यू क्या होती है six point six two into ten की पावर माइनस का thirty four joule second. Nu क्या होती है बेटा, फ्रिक्वेंसी ऑफ द रेडिएशन होती है, और एन ए क्या होती है, एवोगाद्रो नंबर। ये एन ए कहाँ से आ गया, तो बेटे the energy absorb by one molecule, आपकी जो एनर्जी है वो एब्जॉर्ब की जाती है किससे, एक मॉलिक्यूल से, तो E is equal to N लगा दिया यहाँ पे। एन क्या है, अब चाहे आप कितने मॉलिक्यूल हो, दस मॉलिक्यूल हो तो यहाँ पे एन की वैल्यू दस हो जाएगी, बीस लोगे तो यहाँ पे एन की वैल्यू बीस हो जाएगी। एच और न्यू की वैल्यू आपके पास में है तो एनर्जी आप निकाल सकते हो। तो ये होता है बेटा Stark_Einstein लॉ। अब हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे बियर लैम्बर्ट लॉ। तो वीडियो बेटा बहुत ही अच्छी लगी होगी आपको, आशा करता हूँ मैं ऐसी, मैं खुद नहीं बोल सकता क्योंकि मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए जय हिंद जय भारत। और इसकी जो पीडीएफ है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा अगर आपको चाहिए तो, ठीक है, तो कमेंट कर देना अगर आपको चाहिए तो पीडीएफ में डिस्क्रिप्शन में इसकी डाल दूंगा। अभी के लिए जय हिंद जय भारत।